अब ये कसूर तेरी नज़रों का है या दिल मेरा दोषी बने बैठा है जो तुमसे गुजरने वाली हवाओं से मुझे बेवजह मुस्कुराने की बीमारी सी लग गई है। तो दोस्तों कैसे हो आप लोग? दोस्तों आज के वीडियो में हम बहुत ही बोरिंग टॉपिक Secondary Growth के बारे में बात करने वाले हैं और I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगा, क्योंकि मैं इसको बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना के आपको पढ़ाऊँगा और सारे कॉन्सेप्ट जो भी एनसीईआरटी में लिख रखा है वो मैं आपको अच्छे से समझा दूँगा, ठीक है। देखो Secondary Growth का, अ, सिंपल मीन्स होता है कि पेड़ को मोटा ताज़ा होना है, ठीक है। सिर्फ यार लंबा बढ़ने से ही क्या होगा, थोड़ा मोटा हट्टा कट्टा होएगा तभी तो मज़ा आएगा। तो वो कैसे होगा, इसके लिए वो ननिहाल तो जाएगा नहीं, पड़ा तो वहीं रहेगा। तो उसको क्या करना होता है, देखो फर्स्ट ऑफ तो, अ, पहले तो कुछ चीज़ें जानते हैं जहाँ से क्वेश्चन आते हैं। पहला है कि Secondary Growth होती किस में है, तो most of dicot root and stem में, मोस्ट ऑफ, सभी में नहीं, most of dicot root and stem में, मोनोकोट में Secondary Growth नहीं होती है। तो अगला सवाल है, देखो दोस्तों क्वेश्चनिंग करके बायो को पढ़ना ज़्यादा सिंपल होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, क्या जिम्नोस्पर्म के अंदर Secondary Growth होती है? तो मेरा जवाब आएगा हाँ होती है, ठीक है। तो ये Secondary Growth करता कौन है, कौन कौन से टिश्यू इसमें पार्टिसिपेट करते हैं? तो आपको अगर न्यूमोनिक्स याद रखनी है तो याद रखिए सीवीएल या civil, civils means cork cambium, cork C O R क्या आएगा, ठीक है, कोर कैम्बियम, वेस्कुलर कैम्बियम और लेटरल मेरिस्टेम, ये तीन। और वैसे आप बहुत ही वाहियात याद करते हो तो फिर आप याद कर लेते हो, वैसे कुल्लर चोरी करोगे तो लाते पड़ेगी, ठीक है, गर्मी का ज़माना है तो वैसे कुल्लर मतलब वेस्कुलर, चोरी मीन्स कोर्क और लाते मीन्स लेटरल मेरिस्टेम। अ, मेरे जैसे को याद करने के लिए है, ठीक है। बाकी आप सिविल या नॉर्मल याद कर सकते हो कि Secondary Growth के अंदर तीन टाइप के टिश्यू काम आते हैं, लेटरल मेरिस्टेम, वेस्कुलर कैम्बियम और कोर कैम्बियम, ठीक है। एक एक करके आगे बात करते हैं इनकी क्या है भाई। चलो पेड़ को मोटा ताजा करते हैं आज। पहला है वेस्कुलर कैम्बियम। तो इसकी कहानी कहाँ से शुरू होती है, ठीक है, इसमें क्या होगा, ये सब बातें पहले पढ़ते हैं ताकि हमें पता चलेगा होगा क्या। देखो दोस्तों बात ऐसी है कि यार वेस्कुलर कैम्बियम बचपन में कुछ और होती है और बड़ी होकर के कुछ और होती है, ठीक है। यानी कि जब बचपन में क्या होता है कि जाइलम और फ्लोएम होता है वो पेचेस के रूप में होता है, ठीक है। जब वो मैच्योर हो जाता है, स्टेम मैच्योर हो जाता है, मैंने यहाँ लिख रखा है आफ्टर मैच्योरिंग या मैच्योरेशन, स्टेम के मैच्योर होने के बाद वो जो वेस्कुलर कैम्बियम है वो एक रिंग के फॉर्म में बन जाती है, कैम्बियम रिंग बन जाती है। और कैम्बियम रिंग का प्रोसेस दे रखा है, कैम्बियम रिंग का प्रोसेस क्या है कि भाई साहब बचपन में पेड़ है, उसके अंदर इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम प्रेजेंट होती है। इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम किसे बोलते हैं? ऐसी कैम्बियम जो प्राइमरी जाइलम और प्राइमरी फ्लोएम के बीच में प्रेजेंट हो, उसे बोलते हैं इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम। हाँ तो भाई साहब बड़ी होके क्या करेगी? बड़ी होके इसको बनना है इंटरफेसिकुलर कैम्बियम। क्या बनना है? इंटरफेसिकुलर कैम्बियम, मतलब कि लाइक रिंग के फॉर्म में बन जाए, ताकि यार भाई पौधा मोटा होगा तो सारी चीजें एक जगह पे व्यवस्थित हो जाए, इधर उधर नहीं रहे। तो ये काम करता कौन है? ये क्वेश्चन नीट में आएगा कि इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम को इंटरफेसिकुलर कैम्बियम में कौन ब-, कौन बनाएगा या फिर कैम्बियम रिंग का निर्माण कौन करेगा? तो cells of medullary rays, medullary rays की सेल्स ये काम करेगी। ठीक है दोस्तों, समझ रहे हो ना कि बचपन में पौधा है, उसके अंदर जाइलम और प्राइमरी जाइलम और फ्लोएम के बीच के में इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम प्रेजेंट होती है, जो कैम्बियम रिंग का फॉर्मेशन करती है, वो इंटरफेसिकुलर कैम्बियम बनती है। ठीक है, क्योंकि अपन को मोटा होना है अभी, अभी बहुत सारी चीजें अप्लाई होगी, तो ये है, इसलिए कैम्बियम रिंग का फॉर्मेशन होता है, वेस्कुलर कैम्बियम बनती है। ठीक है, आगे चलते हैं। तो फिर भाई साहब ये जो एक्टिविटी है कैम्बियम रिंग की, वो क्या करेगी? अब कैम्बियम रिंग बन गई, ठीक है, कैम्बियम रिंग बन के क्या करेगी? डिवाइड होगी। वो कहेगी हाँ अब मैं मोटा हो जाऊँगी, भाई तुम पहले मैं बिखरी हुई थी, अब तुमने मुझे एक जगह रिंग के फॉर्म में कर दिया, ठीक है, तो अब मैं आपको अच्छे से भाई डिवाइड होंगी और पेड़ को मोटा कर दूँगी। तो चलो भाई ठीक है, तो पेड़ को मोटा कर कैसे करेगी? तो एक्टिविटी ऑफ कैम्बियम रिंग देखते हैं। ठीक है, एनसीईआरटी में अच्छे से दे रखा है, दो तीन डायग्राम भी दे रखे हैं, फालतू फालतू है, बहुत ही डरावने डायग्राम। चलिए देखो, अब कैम्बियम रिंग में देखो, एक तो बाहर की तरफ सतह वाली सेल है, ठीक है, और एक इनर साइड की सेल है, ठीक है। जो अंदर वाली सेल्स है वो बनाएगी सेकेंडरी जाइलम। क्या बनाएगी? सेकेंडरी जाइलम, जो बहुत ही ज्यादा एक्टिव है, बनाती जा रही, बनाती जा रही, बनाती जा रही, रुकी नहीं रही है। अंदर वाली सेल्स बनाती जा रही है सेकेंडरी जाइलम, लेकिन जो बाहर वाली सेल्स है वो बना रही है सेकेंडरी फ्लोएम। धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता सेकेंडरी फ्लोएम बना रही है, सेकेंडरी फ्लोएम बना रही है, ठीक है। तो ध्यान रखना, बाहर वाली सेल्स जो प्रेजेंट होती है कैम्बियम रिंग में, देखो पहले तो हमने कैम्बियम रिंग बनाई, कैम्बियम रिंग, कैम्बियम रिंग कैसे बनाई? पेड़ को बड़ा किया और फिर मेडुलरी सेल से, मेडुलरी रेज वाली सेल से इन्होंने इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम को इंटरफेसिकुलर कैम्बियम कर दिया, ठीक है। अब वो सेल्स एकदम रिंग के फॉर्म में आ गई है, ठीक है। तो अब वो डिवाइड कर रही है, तो जो अंदर वाली सेल्स है वो तो डिवाइड करती जा रही है, करती जा रही है, करती जा रही है, और करते करते सेकेंडरी जाइलम बना रही है। और जो बाहर वाली सेल्स है वो धीरे धीरे सेकेंडरी फ्लोएम बना रही है।
ठीक है। अब इसी के बीच एक और चीज़ बनती है दोस्तों, यहाँ जो ये डायग्राम है ना वो एनसीईआरटी में दे रखे हैं, आप देखना, साथ ही एनसीईआरटी खोल के भी देख सकते हो, वो डायग्राम दिए हुए हैं, ठीक है। अब आगे एक चीज़ है, अब यहाँ नीट वाला पूछेगा क्योंकि इतना तो आप जानते हो उसकी नज़रों में। सेकेंडरी मेडुलरी रेज ये कब बनती है वो ऐसे पूछेगा। तो देखो क्या लिखा है, at same place cambium form narrow band of parenchyma. वहीं पे ही कैम्बियम क्या बनाती है, पेरेन्काइमा के कुछ, अ, बैंड बनाती है जो सेकेंडरी जाइलम और सेकेंडरी फ्लोएम के रेडियल डायरेक्शन में पासेज होती हैं, ठीक है। वहाँ पे देखना आप जहाँ डायग्राम बना हुआ वहाँ लाइंस बनी हुई है ऐसे नाम करके सेकेंडरी मेडुलरी रेज। डायग्राम भी एग्जाम में आ सकता है, वो भी इंपॉर्टेंट है यार, तो थ्योरी तो इम्पोर्टेंट है ही है। तो आपको क्या ध्यान रखना है, एक सेकेंडरी मेडुलरी रेज कहाँ बनती है, तो रेडियली डायरेक्शन किसके, सेकेंडरी जाइलम और सेकेंडरी फ्लोएम के, और किसकी बनी होती है, पेरेन्काइमा की बनी होती है, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको। और ये है एक्टिविटीज ऑफ कैम्बियम रिंग। अब देखो पेड़ मोटा होने लग गया है, मोटा कर दिया अपन ने, लेकिन किस, कैसे कैसे मोटा होता है, ठीक है। हम्म, अब यहाँ आती है आपकी हार्टवुड और सेफवुड, ठीक है, कौन सी, सॉरी ये जल्दी आ गया, पहले अपन इसकी बात कर रहे हैं, स्प्रिंग वुड और ऑटोनम वुड, ठीक है, स्प्रिंग वुड और ऑटोनम वुड। देखो अब बरसात का मौसम है, थोड़ा माहौल होता है यार, खाने का भी मन करता है, ठीक है। तो जो स्प्रिंग वुड होती है वो बहुत ही ज़्यादा एक्टिव होती है, तो वो क्या करती है कि वाइल्डर कैविटी की बहुत ही सारी जाइलम वेसल्स बना देती है, बहुत ही सारी जाइलम वेसल्स बना देती है। लेकिन जैसे ही सर्दी आती है तो थोड़ी सिकुड़ जाती है, ठीक है। तो नेरो, अब देखो चौड़ी चौड़ी, देखो जैसे ही स्प्रिंग की सीजन आई तो बहुत ही ज़्यादा जाइलम वेसल्स बनाएगी, चौड़ी चौड़ी वाइडर कैविटी की जाइलम वेसल्स बनाएगी, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कंडक्शन हो सके, क्योंकि विंटर सी, अ, ये स्प्रिंग सीजन में उसको पानी मिलने वाला है, उसको पता है। लेकिन, लेकिन, लेकिन जैसे ही ये सर्दी आएगी, सर्दी आएगी तो क्या होगा कि जो जाइलम वेसल्स है वो थोड़ी नैरो हो जाएगी, ठीक है, लेस एक्टिव हो जाएगी, बनाएगी जाइलम वेसल्स, लेस एक्टिव हो जाएगी, क्योंकि यार सर्दी में इतना पानी चाहिए ही नहीं, तो करेंगे क्या, ऐसे ही एनर्जी क्यों वेस्ट करें, ठीक है। अब ये जो स्प्रिंग और विंटर वाली है ये तो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है, अच्छे से याद रखना। इसमें कुछ डिफरेंस है कि यार स्प्रिंग वाली थोड़ी लाइटर होती है कलर में और विंटर वाली डार्क होती है, ठीक है। स्प्रिंग वाली लोअर डेंसिटी की होती है, विंटर वाली हाई डेंसिटी की होती है। और ये दोनों है जैसे सीजन के हिसाब से एक एनुअल रिंग फॉर्म कर देती है, जैसे एक खास तरह का पैटर्न बना देती है, जिससे अपन पौधों की उम्र का पता लगा सकते हैं कि कितने साल का हो गया है। देख लो यार, गिन लो टोटल एक साल का है, मतलब कि स्प्रिंग और एक स्प्रिंग और एक विंटर रिंग होगी, ठीक है।
तो ऐसे होगा, यानी कि एक मौसम निकल गया। और ऐसे करते जाओ करते जाओ और गिन लो कितनी है टोटल स्प्रिंग प्लस विंटर वाली, टोटल कितनी है स्प्रिंग वुड और ऑटम वुड, और जितनी भी आई उतने साल का पौधा है। एक और आती है हार्टवुड। हार्टवुड क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। हार्टवुड मतलब कि होता है कि देखो दोस्तों, अभी जो हमने पीछे कैम्बियम रिंग पढ़ी, कैम्बियम रिंग में मैंने कहा क्या बनता है, सबसे ज़्यादा बनता है सेकेंडरी जाइलम, बनता ही जाता है यार, बनता ही जाता है, बनता ही जाता है, उसे ही बोलते हैं हार्टवुड। जब वो बनता ही जाता है तो देखो उसकी प्रॉपर्टी भी चेंज हो जाती है। एक तो वो डार्क ब्राउन कलर का दिखता है, उसके अंदर टेनिन, रेजिन्स, ऑयल है, गम्स है, एरोमेटिक सबस्टांस है और एसेंशियल ऑयल्स है, ठीक है। अब ये है ना पानी के स-, पानी के कंडक्शन में बिल्कुल पार्टिसिपेट करता ही नहीं। ये क्या करता है, मैकेनिकल सपोर्ट करता है, क्योंकि यार देखो पौधा बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है, सिर्फ पानी लाने जाने का ही काम थोड़ी है यार, है, तो उसको सपोर्ट भी तो देना पड़ेगा। तो ये जो हार्टवुड है, हार्टवुड है वो उसको मैकेनिकल सपोर्ट देती है, और इसके अंदर tannin, resin, oils, gums, aromatic substance ये सब होते हैं। लंबी उम्र के लिए जिम्मेदार है ये, ठीक है। और स्टेम के सेंटर में होता है, लिग्निफाइड वॉल होती है इनकी, वाटर कंडक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, मैकेनिकल सपोर्ट में पार्टिसिपेट करते हैं। लेकिन क्या यार यहाँ पे वाटर कंडक्शन होगा ही नहीं? होगा, होगा। जो इसके पेरिफेरल रीजन है, सेकेंडरी जाइलम का पेरिफेरल रीजन है, उसको हम बोलते हैं सेफ वुड। अच्छे से ध्यान रखना, चुपके से किसी को बताना मत, उसको बोलते हैं सेफ वुड, पेरिफेरल रीजन को, जो पार्टिसिपेट करता है वाटर कंडक्शन में। मतलब कि बाहर बाहर से वो वाटर कंडक्शन कर रहा है और अंदर से मैकेनिकल सपोर्ट भी दे रहा है, अंदर से वाटर ट्रांसपोर्ट नहीं कर रहा है बिल्कुल भी, ठीक है। तो ये आपके स्प्रिंग वुड, ये हार्टवुड और सेफ वुड हो गया। अब फाइनल बचा है कोर कैम्बियम। देखो पहले एक बार जो भी अभी तक पढ़ा है उसको समेट लेते हैं दोस्तों, फिर कोर कैम्बियम को मैं समझाता हूँ। तो हमने शुरू किया था यहाँ से सेकेंडरी ग्रोथ से, ठीक है। मैंने आपको बताया किसमें होता है किसमें नहीं होता है और इसमें कौन-कौन से टिश्यू पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे हमने फिर वेस्कुलर कैम्बियम की बात करी थी। मैंने बताया था कि एक पौधा छोटा होता है और बड़ा होता है तो उसकी चाहतें कैसे बदल जाती है, ठीक है, कैसे उसकी इंटरफेस, इंट्राफेसिकुलर कैम्बियम इंटरफेसिकुलर कैम्बियम में बदल जाती है, ठीक है। फिर इसके बाद में हमने कैम्बियम रिंग की एक्टिविटी देखी कि जब उसकी चाहतें बदल जाती है और जो वो चाहता है वो सब मिल जाता है, उसमें कैम्बियम रिंग बन जाती है, तो फिर वो मोटा होना शुरू कर देता है। तो कैसे होता है मोटा, उसके अंदर देखा कि यार अंदर सेकेंडरी जाइलम ही सेकेंडरी जाइलम बन रहा है अंदर, बाहर बहुत कम बन रहा है।
फिर हमने भाई बात की थी ये दो टाइप के वुड की, स्प्रिंग वुड और ऑटोनम वुड की, ठीक है। दो टाइप की लकड़ी होती है, कैसे एक्टिव होती है कैसे नहीं होती है। यार ये क्या होता है कि यार मौसम से इफेक्ट पड़ता है पौधे पे बहुत ज़्यादा, कि कब वेसल्स कितनी बनानी है, कैसे बनानी है, कब डिवाइडेशन करना है, कितना करना है, तो वो सब सर्दी गर्मी स्प्रिंग इस पे डिपेंड करता है। फिर मैंने आपको बताया हार्टवुड, हार्टवुड थोड़ी अलग होती है, सेपवुड दोनों। हार्टवुड है वो क्या होता है कि वो वाला अंदर वाला हिस्सा होता है सेकेंडरी जाइलम का, और सेपवुड है वो पेरिफेरल रीजन होता है सेकेंडरी जाइलम का। अंदर वाला हिस्सा पानी का कंडक्शन नहीं करता है, पेरिफेरल रीजन करता है। अंदर वाला हिस्सा मैकेनिकल ट्रांसपोर्ट में काम आता है। चलिए अब फाइनल है कोर्क कैम्बियम। कोर्क कैम्बियम बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यार यहाँ के टर्म्स आएंगे, फेलोजन, फिलम, फेलोडम, पेरिडम, फिर आप इन सब में कंफ्यूज होते हो, ठीक है। मैक्सिमम मुझे पता है इन्हीं में कंफ्यूजन होता है, तो इनको अपन अच्छे से क्लियर कर लेंगे। देखो कोर्क कैम्बियम को बोलते हैं फेलोजन, कोर्क कैम्बियम को क्या बोलते हैं, फेलोजन। देखो दोस्तों होता क्या है कि जब पौधा मोटा ही मोटा हो रहा है, मोटा ही मोटा हो रहा है, अंदर से ज़्यादा मोटा हो रहा है, अंदर की कोशिकाएं बाहर दबाव लगा रही है कि भाई बाहर की कोशिकाएं हटो हटो, हम मोटे हो रहे हैं, मोटे हो रहे हैं, लेकिन इससे बाहर की कोशिकाओं को हार्म होगा, वो टूटने लग जाएगी। अब उनको बचाने के लिए आता है कोर्क कैम्बियम, ठीक है। कोर्क कैम्बियम क्या करता है कि कोर्टेक्स रीजन, जो बाहर वाला रीजन है उसमें ज़्यादा डेवलप होता है क्योंकि उसको बचाना है। तो अब देखो ये मान लो ये पेड़ की कोई सतह है, ठीक है, पेड़ की सतह पे ये डेवलप हो गया फेलोजन। कौन सा? फेलोजन। फेलोजन क्या करेगा, बाहर की साइड डिवाइड होगा कोर्क में और अंदर की साइड डिवाइड होगा सेकेंडरी कोर्टेक्स या फेलोडम में, ठीक है। ये ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। बाहर की साइड तो कोर्क बना रहा है, छाल बना रहा है, या बोलते हैं फिल्म, यानी कि फिल्म बनाने के लिए बाहर जाना पड़ेगा, कोर्क बनाने के लिए बाहर की साइड बनाना पड़ेगा, अंदर की साइड कोर्क नहीं बनेगी, अंदर की साइड क्या बनेगी, सेकेंडरी कोर्टेक्स या फेलोडम, एक परत होती है फेलोडम जो पेरेन्काइमा की बनी होती है, और ये जो कोर्क है वो सुबेरिन की बनी होती है, वाटर प्रूफ होती है। इतना सा डिफरेंस है। नीट वाला पूछेगा फेलोडम और कोर फिल्म में क्या फ़र्क है, तो यार फिल्म है वो वाटर प्रूफ होती है, सुबेरिन की बनी होती है, और फेलोडम पेरेन्काइमा की बनी होती है। दोनों किसका पार्ट है भाई साहब, कोर कैम्बियम का, फेलोडम का पार्ट है। चलिए अब ये जो तीनों ही सेल है, देखो कोर कैम्बियम, फेलोजन और फेलोडम, इन तीनों को मिला करके बोलते हैं पेरिडम। क्या बोलते हैं? पेरिडम। कि भाई ये साहब पेरिडम है। पेरिडम में क्या होता है कि जब सबसे भाई आ, पापा कौन है, तो पापा है इसका फेलोजन, ठीक है। फेलोजन क्या करता है, दो टाइप से डिवाइड होता है, इधर बाहर की साइड फिल्म बनाता है और अंदर की साइड फेलोडम बनाता है।
चलिए, लेकिन देखो अब अब देखो हाँ अप्रोक्स सारा खत्म हो गया। अब एक फाइनल पॉइंट बना है कि यार देखो कुछ कुछ पौधों के अंदर क्या होता है कि यार वो कोर्क नहीं बनाते हैं, फेलोजन है वो कोर्क नहीं बनाता, वो क्या बनाता है, लेंटिसेल्स, वातरंध्र, गैसों के एक्सचेंज के लिए। बोलता है यार कोर्क बना के क्या करूंगा, ऐसे ही काट देंगे ना लोगों के काम आएगा, तो इससे अच्छा मैं अपने हवा के लिए एसी लगा लूँ। तो एसी लगाने के लिए वो लेंटिकल्स बनाएगा गैसेज एक्सचेंज के लिए, तो वहाँ पे कोर्क नहीं बनती है और कोर्क की जगह बनती है लेंटिसेल्स, ठीक है। तो ये याद ध्यान रखना, फेलोजेंस बनाता है लेंटिसेल्स, किसकी जगह, फिल्म की जगह। ये हो गया आपका पूरा Secondary Growth दोस्तों। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, और मैंने यार अच्छे से ट्राई किया है एक्सप्लेन करने का, पौधा कैसे मोटा होता है, ठीक है। अब आप अगर ध्यान से सुने हो तो आपको समझ में आ ही गया होगा। बाकी नीट एक्सप्लोरर को सब्सक्राइब करिए, यहाँ पे मैं आपको अच्छे से कोई भी आपका आ, दिक्कत आ रही है कहीं टॉपिक में तो वो मैं आपको क्लियर कर दूंगा। जो भी नीड्स के लिए ट्रिक है अपनी तरफ से वो सारे भी आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ, एन सी ई आर टी एग्जाम्पलर भी प्रोवाइड करवा रहा हूँ, ठीक है। तो दोस्तों के साथ शेयर करिए और इसको सब्सक्राइब करिए।